हेलो है नमस्कार स्वागत है आप सबका रोयलास अकडमी के इस प्लेट फॉर्म पर जहां आज 23 दिसंबर 2021 के दहिंदु एडिशन के साथ हम वो पस्तित है न्यूज अनलाइज करने के लिए उन सारे न्यूज आर्टिकल्स को जिससे आने वाले कंपटीशन में करेंट अफेर जो हाइलाइटिड है वो है सक्तिविल 6 डेथ सेंटेंस फॉर रेप ये सक्तिविल महराष्टरा गवर्मेंट लेकर के आई है महराष्टरा गवर्मेंट ने एक नया बिल पास किया है इसका नाम है सक्ति बिल इस सक्ति बिल में ये प्रोवीजन है कि अब के बाद अगर यहाँ पर कोई रेप जैसे जगन्य अपराद को अंजाम देता है तो उसे हैंक किया जाएगा उसे डेथ सेंटेंस दिया जाएगा ऐसा नहीं है कि इसमें कोई गलत तरीके से किसी को फशा सकता है अगर misinformation दिया जाएगा अगर गलत information दिया जाएगा किसी को गलत तरीके से अगर फसाया जाएगा तो उसका भी प्रवधान है कि गलत FIR दरज करने वाले को minimum एक साल की सजा और fine का प्रवधान है So there are both sides in this bill महराश्टरा इंडिया का first estate बनने जा रहा है जहां पर ये provision लाया गया है ये bill लाया गया है देखते हैं next article को heated winter session concludes a day early हमें पता है कि parliament minimum 2-3 बार तो पूरे season में एक साल में बैठता ही है maximum जो difference है वो six month का होता है इनके meeting में 6 महिने से ज्यादा का gap नहीं होना चाहिए ऐसे में जब बहुत सारे bill parliament में pending है और एक दिन पहले ही session खतम हो जाता है obviously ये concern का subject है but they are their own master कोई उनको कुछ नहीं कह सकता they have some privilege एक नजर डालते हैं कुछ bills पर जो कुछ pass किये गए कुछ pending है और कुछ repeal किये गए इस winter session में form lodge repeal किया गया अभी हाल फिल हाल में PM ने खुद announce किया था dam safety bill पास किया गया dam safety bill ये world bank sponsored bill है world bank इसमें monetary help करती है जितने भी इंडिया में पुराने dam है उनको reconstruct या उनको तोड़कर कहीं और alternate जगह पे नया dam बनाने का provision है assistance reproductive technology bill 2021 इसे पास किया गया है इसमें जो नए नए instruments हैं जो reproductive productivity में help करते हैं उसके regulation की बाद कही गई है sarugacy bill 2021 national institute of pharmaceutical education and research bill ये एक नया institute amendment किया गया है apex body बनाने के लिए pharmaceutical का appropriation bill 2021 high court and supreme court judge salaries and condition of service amendment bill 2021 जिसमें इनकी salary को बढ़ाना है condition of services तै करना है daily special police establishment act ये actually 48 का will है 1948 का act है जिसमें cvi को establish किया गया था daily special police establishment act सही central vigilance commission will 2021 narcotic drugs nps इसमें भी amendment किया गया है cvs में भी amendment किया गया है उनके जो terms है chairman और member के उसको कम किया गया है election lodge bill 2021 ये election lodge में जो bogus voting की बात की जा रही है इसे हटाने इसे हटाने के लिए आधार को voter ID card से link करने के लिए का गया है ये जो 11 bill हैं इसमें से एक form lodge तो repeal हो गया है बट कितने form lodge थे जो 3 थे उनके नाम क्या है ये important है आपके लिए और ये 11 bill को आप एक बार go through detail में जरूर हो ले यहाँ पर अगर हम इसे detail में देखेंगे तो कम से कम 2-3 घंटे चाहिए तो आप इसे alternate days में एक-एक bill करके till your paper इन सारे की एक good understanding आप बना ले ये important है एक जगा पे आपको ये मिल गया है ये 11 bill आपके paper के लिए बहुत important है next article है United Nations Security Council adopts resolution to EG Afghan assistance कुछ दिन पाले अभी OIC ने organization of Islamic countries जिसके की 57 members है और ये खुद को Islamic world का champion मानता है इन्होंने एक resolution pass किया था कि हम United Nations से कहेंगे कि Afghanistan को add दिया जाए अफगानिस्तान में जो situation है उसे easy किया जाए finally United Nations Security Council जिसका कि India अभी फिर से member बना है अगले दो साल के लिए permanent नहीं Security Council के permanent P5 आपको पता ही है तो वो P5 नहीं है ये P5 में कौन को नाता है Asia से China आ जाएगा और Europe Asia से Russia आ जाएगा UK आ जाएगा इधर आपका USA आ जाएगा ये सारे P5 ग्रूप बनाता है IT Department Search Premises of Chinese Mobile Firms OPPO और Jyomi ये Chinese Mobile Firms हैं IT Department को कुछ doubt था कि sedacious type की कुछ activity चल रही है इनके फर्म में इनके जो आफिसेस हैं वहाँ पे तो IT Department ने सर्च किया है इनको sedacious act के अंदर ये भी आते हैं IT firm भी आते हैं अभी IT act में अभी इन्वेट भी government ने किया था 2020 में India gives 1 million dose to Myanmar पहले भी इंडिया ने जब first time कोरोना का वेब चला था और इंडिया ने वैक्सिन तयार किया था तो खुद से ज़्यादा दूसरे लोगों को यूज करने के लिए था अफरिका तक हमने डोजेज भेजे थे साउथ अमेरिका तक हमने भेजे थे पाकिस्तान को छोड़कर सारे कंट्रीज ले गये थे हमसे अभी बंगला देश ने चाइना के साथ अगरिमेंट किया है उसे इंडिया से नहीं चाइना से चाहिए तो क्वेशन इस टाइप से अगर आए कि इंडिया ने किस-किस कंट्री को दिया है तो बंगला देश उसमें सामिल नहीं है फिलाल बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ बुमेन कमांडोज टू गार्ड हाउसेस ओफ हमित सा एंड गांधीज ये गांधीज में जो ट्रियो हैं अपने सुनिया गांधी, राहूल गांधी, प्रियंका गांधी ये सारे आ जाएंगे अब ये एक इसू हो सकता है कि वाई वोमेन कमांडोज, मेभी ते फिल सेफ इंद्रा गांधी को का जिसने जिन लोगों ने असिसनेट किया था वो मेल कमांडोज थे, उनके खुद के बॉड़ी गार्ड थे, फिमेल कमांडोज में हो सकता है ये थोड़ा सेफ फिल करते हूँ ऐसा कोई कानून नहीं है कि वोमेन कमांडो ये प्लेस किया जाए या मेल कमांडो प्लेस किया जाए, जस्ट फर इंफरमेशन, बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ, हाई कोट जिसका आर्टिकल 214 से शुरू होता है, 214 नमबर से इसका आर्टिकल सुरू होता है, हाई कोट का इंडियन कंस्टिचिउशन में, ये हाई कोट को पावर है, 204 आर्टिकल, 14 आर्टिकल कहता है कि there will be a high court in every estate or for more than one estate और union territory और आज भी कई ऐसे हाई कोट हैं, जो एक से ज्यादा आस्टेट और यूटी के लिए काम कर रहे हैं, जैसे महरास्ट्रा का high court हो, आसाम का high court हो, इन सब के पास एक से ज्यादा आस्टेट या union territory का authority है, फिलहाल जो direction दिया गया है, वो juvenile justice system को improve करने के लिए guideline दिया गया है, high court ने काया है कि जो rehabilitation plan है, juvenile को जब सजा होती है, juvenile board भेजा जाता है, juvenile के jail में भेजा जाता है उन्हें, jail तो नहीं कहेंगे, आप उसे rehabilitation center का सकते हैं, जहां उन्हें सुधारा जाता है, उनके behavior को amend किया जाता है, तो उसमें कुछ change की बात कहीं गई है, high court ने इस पे order दिये हैं, यह amendment rehabilitation के लिए कुछ terms हैं, जैसे individual care plan and rehabilitation card of children in conflict with law by JJB, इन दोनों पर high court ने focus करने के लिए काया है, इसे review करने के लिए काया है, बढ़ते हैं अगले article की तरफ, different-different government prohibition अब शुरू कर रही है, देली government का कहना है कि जो gathering होगा, 31st December और 1st January या Christmas के occasion पे, उसको control करना है, उस पे government ने night curfew की बात किये, देखते हैं next niche article को, high court में एक pill डाला गया है, fake encounter के लिए, high court में कोई भी pill डाल सकता है, provided proper region आपके पास हो, high court once again, article 214, देखते हैं next article को, debate on anti-conversion will today, हाली में करनाटका ने anti-conversion will pass किया है, जो बहुत strict है, और ये will pass होते ही, वहाँ पे जो, Christian community के लोग हैं, वो शड़क पे उतर आये हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा खत्रा उनहीं के population को है, जब convert होगा नहीं तो उनका population तो बढ़ेगा नहीं, उनका जो जाल है वो फैलने से रोक दिया गया है करनाटका में, करनाटका ही नहीं, बहुत सारे ऐसे अस्टेट हैं, जैसे UP हो गया, MP हो गया, हर्याना है, आसाम है, हिमाचल परदेश है, उत्राखंड है, इनफेक्ट महरास्ट्रा है, इन सारे अस्टेट ने anti-conversion भी लाए हुए हैं, देखते हैं नेक्स्ट आर्टिकल को, नितीज इंबार्क्स ओन सोशल रिफॉर्म, कंपेंड फ्रॉम चंपारन, चंपारन से 1917 याद आता है, और 1917 से याद आता है, महत्मा गांधी का फर्स्ट नन कोपरेशन मोंमेंट, महत्मा गांधी का फर्स्ट अक्टिविटी, यहां से उनकी कैरियर की सुरुवात हुई थी, चंपारन सत्यागरा, इंडियन आर्मी इंडक्ट्स, इंडिजनसली विवल्ट AERVS, बहुत ही इंपोर्टन न्यूज आर्टिकल है, यह आपको प्री में मिल जाएगा कि AERVS क्या है, किसने बनाया है, कब इंडक्ट किया गया है, इंडिजनसली बनाया गया है, कि बाहर से कुछ पार्ट्स मंग हो आए गया है, यह सारी चीज़ें इंपोर्टन है, तो एक नजर डालते हैं AERVS पर, DRDO, ऑब्यस ही बात है, डिफेंस से रिलिटेड जितने भी एक्यूपेंट होते हैं, यह DRDO या हॉल बनाता है, या वेल बनाता है, तो इसे डिजाइन किया गया था DRDO के दोरा, और का HAL, जो कि बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट, इक्यूपेंट बनाता है डिफेंस के लिए, उसका कोई कंट्रिब्यूशन नहीं है, यहां यह दो और्गनेजेशन आपको याद रखना है, DRDO and वेल, AERV का मतलब है, आर्मार्ड इंजिनियरिंग री कॉनसाइन्स वेहिकल्स, आर्मार्ड इंजिनियरिंग री कॉनसेंस वेहिकल्स, AERV, यह DRDO और वेल ने डिवलप किया है, यह आपको हर हाल में याद रखना है, नेक्स्ट है कि कहां पर डिवलप किया गया है, वेल का पूने सेंटर है, वहां पर इसे डिवलप किया गया है, जब हम कहते हैं कि कोई कोई भी एक्यूपमेंट या कोई भी ऐसा डिफेंस से रिलेटेट चीज इंडिजनसली है तो हमारा मतलब यह होता है कि में भी कुछ पार्ट बाहर से मंगवाया गया हूँ जैसा कि इसमें भी है 90% कंटेंट जो इसका है 90% पार्ट वो इंडिजनस है बाकी का 10% बाहर से लाय गया है तो वेल का कहना है AERV के बारे में कि AERV is capable of measuring soil wearing capacity on river banks to determine if they are more travel यह sensor based vehicle है आर्मी के लिए जिसमें यह नदी के किनारे जो soil होता है weight soil होता है उसके content को measure करके उसमें water उसकी water capacity को measure करके यह वता सकता है कि क्या वहाँ पे यह चलाया जा सकता है या नहीं चलाया जा सकता है for military vehicles on go no go basis critical parameters for bridge laying dry and wet gaps in day and night conditions slopes and height of river banks and canals तो यह कहां कहां huge होगा अब आप सोचें कि कि किसी river के उपर bridge बनाना है तो वहाँ जाना पड़ेगा किसी को वहाँ जाने पर यह भी हो सकता है कि वहाँ पर soil है वो नीचे धस जाए तो उसमें जान का खतरा हो सकता है so person में ना जा करके personally ना जा करके इस vehicle को भेजा जा सकता है और यह vehicle फिर वहाँ से survey करके record लेकर के आएगा कि if it is fit to move there or not so this is A.E.R.V बढ़ते हैं editorial की तरफ editorial में first है Swasni Heather का as a regional leader not a victim of circumstance इन्होंने Indian neighborhood में चल रहे जो problems हैं उसकी तरफ इन्होंने इसारा किया है जैसे मैनमार हो गया military coup वहाँ चल रहा है पिछले साल से तो इनका कहना है कि एक जो big brother का image है इंडिया का अपने neighboring countries में उसे इंडिया को follow करना चाहिए उसे निवाना चाहिए not only मैनमार ही नेपाल में भी constitutional problems चल रहा है सिरलंका में भी constitutional amendment लाया गया था जिसके चलते problem चल रहा है भुटान के साथ बहुत अच्छे संबंद नहीं है अभी तो इन सब की तरफ इनका ही सारा है foreign affair के लिए foreign relation के लिए आपको एक article मिल जाएगा एक वर आपको थूरू हो सकते हैं इसे दहिंदू का जो खुद का editorial है उसमें title डाला गया है warning whales obviously ये omicron के बारे में है कि ऐसा नहीं हो कि पहले जैसा हालात हो जाए जब first time wave आया था corona का और लोग oxygen के लिए bed के लिए इन सब चीजों के लिए भाग रहे थे तो ये एक warning दिया गया है था हिंदू की तरफ से आप चाहें तो go through हो सकते हैं कुछ data मिल जाएगा आपको जैसे आप यहां देखें यहां लिखा है कि a test positivity of 10% or more in the last week और bed occupancy crossing 40% or more on the oxygen supported और ICU अगर 10% से ज्यादा लोग positive test करते हैं या 40% से ज्यादा लोग ICU में हैं तो government के लिए ये एक warning है गवर्मेंट को vigilant होना पड़ेगा ऐसे बहुत सारी data आपको मिल जाएंगे एक idea मिल जाएगा आपको वड़ते हैं अगले article की तरफ why the electoral reforms bill is a problem ये against आधहार linking with voter ID card के लिए लिखा गया है government ने bill pass किया है जिसमें अधहार को voter ID card से link करना है जिससे की bogus voting जो बाहर से आ जाते हैं जैसे बंगलादेशी migrant हैं में अनमार के लोग हैं या ऐसे तमाम लोग जो Indian citizen नहीं हैं या ऐसे भी लोग जो Indian citizen हैं लेकिन एक से ज्यादा जगा उन्होंने voter ID card बना रखें तो ये bogus voting में आता है तो वो तमाम लोग इसका बिरूद कर रहे हैं जिनका बोट में एक bogus voting है ट्रबल्ड वाटर पिछले कुछ दिनों से स्रिलंका लगातार Indian fisherman को आरेस्ट कर रहा है वहाँ पे एक जो पाक स्ट्रेट है जो इंडिया और स्रिलंका को वर्चुली अलग करता है ओसियन में तो उ आर्टिकल उस पर है government को advice दिया गया है कि किस तरीके से इस चीज़ को sort out किया जा सकता है आप एक बार go through हो लें Looking beyond the forest right act very important article forest right act travels के लिए बात की जाएगी जो forest के अंदर रहते हैं forest के vicinity में रहते हैं forest right act एक explosive issue है इसमें जो latest यह act लाए गया था यह 2006 में लाए गया था 2006 आपको year भी याद रखना है FRA forest right act या forest dwellers right act यह 2006 का act है जिसमें वहां रहने वाले community और individuals को कुछ rights दिये गए थे जैसे सूखे पत्ते हैं तो उसे वह उठा सकते हैं लकडियां सूखी है या पेड़ सूख गया है गिर गया है तो उनका वह जो इंडिया faces the disturbing prospect of police becoming gatekeepers over what content reach the public domain यह article कहीं न कहीं police reform की तरफ हिसारा करता है और police reform से हमें याद आता है अगर हम history की तरफ देखें UPSC के view से सोचें तो फ्रेजर कमीशन यह फ्रेजर कमीशन वही कमीशन है जो लॉड करजन ने 1905 में establish किया था पॉइंट किया था police reform के लिए बाद में भी यह इसू चलता रहा है और बहुत यह भी highlighted issue है इंडिया का police reform must कहा जाता है इंडिया में क्योंकि जब से British यहां से गया है तब से ना तो IPC में कोई चेंज आया है और नहीं CRPC में कोई चेंज आया है just कहता है जबकि बहुत सारे circumstances चेंज हो गया है situation चेंज हो गया है population चेंज हो गया है रहने का pattern चेंज हो गया है crime का nature चेंज हो गया है सो पुलिस reform is must undoubtedly यह आपके मेंस के लिए आर्टिकल हो सकता है Arctic in distress आर्टिक से हमें याद आता है हिमाद्री जो कि इंडिया का research station है जैसे मैत्री अंटार्क्टिक में है और हाल ही में अंटार्क्टिक के लिए एक expedition वेजा था इंडिया ने 41 मिंबर का after 41 year फिलहाल यहाँ पे जिस region को highlight किया गया है वो है Arctic North Pole Arctic ऐसा कहा जा रहा है कि वहाँ glaciers melt हो रहे हैं तो बहुत सारे जो polar region के country है वो तो डूब जाएंगे ocean का जो label है वो बढ़ जाएगा means नुकसान के अलावा कोई advantage नहीं मिलने वाला है ice melt होने से Arctic एक treaty भी है इंडिया इसका member नहीं है Arctic treaty के member वो लोग होते हैं जो वहाँ आसपास के country हैं जैसे रसिया हो गया नौर्वे हो गया but observer है तो ये सारी चीजे याद रखनी है आपको बढ़ते हैं अगले article की तरफ vice president जो की राजसवा में chairman के नाम से जाने जाते हैं इन्होंने concern जाहिर किया है कि इस वार राजसवा ने बहुत expectation से विल्लो परफॉर्म किया है obviously एक दिन पहले ही session खतम हो रहा है तो और कुछ उम्मीद तो नहीं किया सकती है राजसवा लोकसवा और संसत ये Indian constitution में mention है तिनों नाम और इसके लिए articles हैं मैं आपको code बता देता हूँ articles हैं 79, 80 और 81 79 कहता है कि संसत there will be parliament 79 is for sunset जिसे आप parliament कहते हैं 80 is for Rajasabha जिसे आप upper house of parliament कहते हैं this is Rajasabha 81 is for लोकसवा जिसे आप lower house of parliament कहते हैं अब आप इसे याद कैसे रखेंगे आप इसे यूँ याद रख सकते हैं just for qualifying the competition कि एक lady है जो आपके यहां काम करने आती है सुबह जो भी है वो सफाई करने आती जो भी उसका नाम है सरला तो यह जो सरला भान है इनको आपको 901 रुपे देने होते हैं हर महीने यह 901 रुपे लेकर के आपके यहां काम करती हैं साफूर संसत, रफूर राजसभा, लफूर लोकसभा 901, 79, 80, 81 आप इस तरीके से स्ट्रिक के वादियम से संसत का प्रोवीजन Constitution के कौन से आर्टिकल में है यह आप याद रख सकते हैं further Chairman और Vice Chairman Chairman और Vice Deputy Chairman लोकसभा का Speaker और Deputy Speaker इन सब का भी आर्टिकल इंपोर्टेंट है एक वर go through आपको होना चाहिए और trick बना करके ऐसे ही याद रख सकते हैं बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ Change to marriage age will contradict other laws अभी government ने एक bill लाया था जिसमें ये कहा गया है कि साधी की age 18 से बढ़ा करके 21 कर दिया जाए बहुत अच्छा act है और डाउट ली कल मैंने एक survey दिया था आपको एक graph दिया था जिसमें जितने भी वहाँ country थे European हो, American हो या Asian और भी country हैं इन फैक्ट उजवेकिस्तान टाइप का भी तज़ाकिस्तान टाइप का भी यहां भी साधी की age मिनमम 22 साल से उपर है तो अगर इंडिया में 21 किया जा रहा है तो कोई बुराई नहीं है गर्ल्स को कैरियर के लिए थोड़ा और टाइम मिल जाएगा इसमें कोई evil नहीं है बट कुछ devil है हमारे यहां खास करके जो अब यह opposition में बैठे हैं उनका कहना है कि अगर 18 में गल्स वालिग हो रही है तो उन्हें साधी से क्यों रोका जाएगा यह अलग चीज है हमें politics इसमें नहीं करना है हमें सीधा इसका जो provision है वो दो-तीन में याद रखना है जैसे यह Child Marriage Act 2006 में amendment है तो आपको 2006 याद रखना है कि Child Marriage Act 2006 का amendment है एक नजर डालते हैं कि Child होता कौन है जनरली 18 साल से नीचे के बच्चों को Child treat किया जाता है पर्टिक्रली 16 साल से नीचे जब हम 16 से 18 वालों को juvenile कहा जाता है वैसे overall जो Child Marriage Act में Child का definition है वो 18 year विलो या 18 year तक है एक majority act था 1875 में यहाँ sit किया गया था चाइल्ड का age 18 year 61st constitutional amendment लाया गया था जिसमें voting age को 21 से कम करके 18 कर दिया गया था पोसको act 2012 और juvenile justice act जिसे आज हाई कोट ने एक हाई कोट देली हाई कोट ने का है कि थोड़ा इसका जो rehabilitation का provision है उसमें थोड़ा सुधार लाओ तो पोसको act और juvenile justice act जो की 2012 और 2015 में आया है यह भी Child को under 18 define करता है Right to education act जो की 2002 में पास हुआ था लेकिन साथ साल लग गए आने में 2009 में फाइनली आया यह Child को 6 और 14 यर के बीच define करता है कहने का मतलब है कि Right to education को छोड़ कर बाकी के जितने भी Child से related या Merit से related या voting right से related act हैं सब चाइल्ड को विल्लो 18 यर define करते है But Right to education जो कि 6 साल तक Government की duty है बच्चों को पढ़ाना और 6 से 14 साल तक बच्चों का fundamental right है और fundamental duty है उसके parent का जो कि 11 फंडामेंटल duty बना था Constitution में amendment ला करके यहाँ पर Child को 6 तू 14 के बीच में define किया गया है सो यह important है not only चुकि Marriage Act आ रहा है यहाँ amendment हो रहा है तो Child का definition obviously important हो जाता है बढ़ते हैं अगले article की तरफ HC bats for vaccination to use public transport High Court का कहना है मारास्त मुंबई High Court का कहना है Bombay High Court का कि अगर public transport को यूज करता है तो वो vaccinated होना चाहिए हर हाल में यह सही कहा गया है लेकिन vaccination फिर उतना ही easily available भी होना चाहिए गोवा पोल, election commission plans, webcasting and data analytics in all votes Chief election commissioner जो सुसील चंद्रा जी है अभी इन्होंने एक नया system launch किया है गोवा से गोवा में जो पोल होने वाला है वहाँ पर data analytics और webcasting बूथ पे ही अस्टार्ट हो जाएगा तो यह important है पूछा जा सकता है कि परस्टाइम यह data analytics कहां पर सुरू किया गया है बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ market linked tariff for PPP port projects PPP का मतलब क्या होता है public private partnership जिस पर की government खूब जोड़ देती है LPG के बाद LPG एक economic reform है 1991 के बाद का जिसमें PPP पर काफी जोड़ दिया गया है यहाँ पर उसी से related यह article है कि इस PPP को अगर market linked tariff market link का मतलब होता है कि change as per the market rules current rules यहाँ port project के लिए यह PPP की बाद की गई है बढ़ते हैं अगले article की तरफ सुप्रिम कोर्ट वैसे तो court of the land है law of the land decide करता है यह constitution में क्या सही है क्या गलत है interpret करता है सही तरीके से constitution से article को और strictly law को follow करता है बढ़ आज यह statement आया है सुप्रिम कोर्ट ने insurance से पूछा है कि कुछ अंतरात्मा भी तुम्हारी कहती है कि नहीं यह law को केवल तुम करते रहोगे यह case एक ऐसे couple से है जिसने अपने breadwinner बेटे को breadwinner बेटे को खो दिया था तो वो couple वहाँ court पहुचा है तो court ने insurance company को बोला है कि तुम compensation दो हर हमेशा law को मत देखो थोड़ा अंतरात्मा को भी सुनो consigns जिसको बोलते हैं अब बढ़ते हैं अगले article की तरफ China endorses Hong Kong election यह Hong Kong इस year में काफी highlighted रहा है तो इसका position चाइना के कौन से part में है यह इसका status क्या है जैसे अमेरिका जैसे countries को country वानते हैं और हमेशा provoke करता है Hong Kong को आगे बढ़ने के लिए कुछ दिन पहले कुछ महीने पहले खुब सारा वहाँ पर movement चल रहा था Hong Kong में अब चाइना ने खुदी endorse कर लिया election को कि ठीक है चलो Hong Kong में election करवाते हैं ताकि international pressure ना पड़े European Union initiates action after Poland violets block large European Union जो की 27 member का एक country है Poland जो उसका member है Poland ने एक rule को violate किया है तो European Union obviously बाता है कि कोई भी member जो rule है union का उसको violate नहीं कर सकता है अधरवाइज उस पर action लिया जाएगा यहाँ अपने लिए important है European Union कितने member का organization है यह 27 member का organization है यह आपको याद रहे बढ़ता है economic news में त्यागी यह जिनका title त्यागी है यह actually SEVY के chairman है security exchange board of India और इधर दास ससिक कांत दास यह RBI के chairman है तो दोनों chairman का नाम आ जाया है सामने RBI का काम होता है monetary policy बनाना इसके पास एक monetary policy committee होती है जो monetary policy बनाती है और government financial policy बनाती है SEVY अभी एक दो दिन से highlight में है because SEVY ने जो trade होता है key crops में उस पे ban लगा दिया था उसको फिलहाल बंद कर दिया है तो ऐसा उम्मीद जताया जा रहा है कि मांगाई बढ़ जाएगी inflation थोड़ा increase कर जाएगा तो उससे related इनों ने समझाया explanation दिया है बढ़ते हैं अगले article की तरफ sports में आज ऐसा कुछ नहीं है जो आपके लिए UPSC या state PCS के लिए important हो text और context में करनाटका के anti-conversion legislation को लेकर के article आया है इसमें आप नीचे देख सकते है कि जो none है इनका कहना है कि ये right to freedom right to religion के against है इंडिया एक secular country है और ये ये भूल जाते हैं कि ये खुद बहुत बड़े hypocrite है ये जो Christian community है ये just अपने कुछ privilege के लिए इनको लगता है कि ये बाकी सबसे उपर है दूसरा article आया है ये भी important है समझाया गया है कि suspension of future trading agri products जो सेवी ने की crop में trading ban किया है उसका क्या effect पढ़ेगा तो ये article के go through हो सकते हैं अब एक article आया है keyword में the harm principle इसमें J.S. Mill जो की बहुत बड़े philosopher माने जाते हैं J.S. Mill का एक principle है harm principle जिसमें वो कहते हैं कि liberty तब तक किसी का content नहीं किया जा सकता authority किसी को liberty को नहीं रोक check कर सकती जब तक कि एक person का liberty दूसरे के liberty के लिए हनिका रखो that is called harm principle अगर किसी person का liberty किसी दूसरे के लिए harmful है then authority वहाँ पे check-in कर सकती है this is called harm principle by Stuart Mill John Stuart Mill shortcut में हम इने J.S. Mill कहते हैं इनका एक essay आया था 1859 में on liberty time मिले तो जरूर पढ़िए इन जीजों को बहुत काम आएगा आपको UPSC के preparation में so आज के news article में इतना ही मिलते हैं कल next news article के साथ